सभी दर्शकों को मेरा जय श्री कृष्ण नमस्कार। एस्ट्रो गुरु चैनल पर दी जाने वाली प्रत्येक वीडियो आप सब लोगों को बहुत ही अच्छी लग रही है, जान करके बड़ी खुशी होती है। प्रिय दर्शकों, इससे पहले मैंने बारह राशियों के बारह घरों में बैठने वाले सूर्य चंद्रमा के ऊपर वीडियो आपको दे दिए हैं। अब मंगल के भी वीडियो मैंने आपको पहले घर के, दूसरे घर के और तीसरे घर के वीडियो मैंने दे दिए हैं। चौथे घर में मंगल का प्रभाव क्या होता है, अब इस वीडियो में हम आपको चौथे घर के मंगल का प्रभाव स्वभाव बताएंगे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि प्रथम घर, चौथा घर, सातवां घर, आठवां घर और बारहवां घर, इन घरों में यदि मंगल हो तो जातक मंगलिक हो जाता है। दूसरी बात मैं बता देता हूँ, पुरुष राशियाँ और स्त्री राशियाँ, इनमें मंगल किस राशि में बैठा है इसका बड़ा ध्यान रखना चाहिए। पुरुष राशियां हैं जैसे मेष, मिथुन, सिंह, तुला, धनु, कुंभ और स्त्री राशियां हैं वृख, कर्क, कन्या, वृश्चिक, मकर और मीन। अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। तो हम चौथे घर में आकर मंगल को देखते हैं, जो कि आपके सामने चौथे घर में मंगल बैठा हुआ है। देखिए, मंगल द्वारा संपत्ति का नष्ट होना है, अतः इसे कष्टकारी ग्रह मानना होगा। जमीन, घर बार, खेती बाड़ी का कारक भी मंगल है। ये मान्यता संदिग्ध सी ही है। सभी ग्रंथकारों ने मंगल का फल अशुभ ही बताया है। यह फल अशुभ होते हैं जरूर, लेकिन पुरुष राशियों के हैं। जैसे कि मैं पहले कह चुका हूं कि पुरुष राशियां कौन-कौन सी हैं। अच्छा, जो शुभ फल हैं वो स्त्री राशियों के हैं। किसी को संपत्ति का सुख मिलता है तो संतान का सुख नहीं मिलता।
संतान कष्टदायक हो जाती है। इसका उत्कर्ष अट्ठाईसवें और छत्तीसवें वर्ष तक होता है। मेष, कर्क, सिंह व मीन लग्न हो और मंगल चौथे घर में बैठा हो तो माता की आयु नहीं होती और द्विभार्या योग बनता, यानी दो स्त्रियों का, दो पत्नियों का योग बन जाता है। लेकिन यदि चतुर्थ घर में मंगल मेष, कर्क, सिंह और मीन लग्न में हो तो नहीं बनता, ठीक है, क्योंकि ऐसी स्थिति में मंगल कर्क, तुला, वृश्चिक और मिथुन में होता है। अन्य राशियों में माता पिता की मृत्यु तथा द्विभार्या योग बन जाता है। अठारहवें वर्ष, अट्ठाईसवें वर्ष, अठतीसवें वर्ष तथा अड़तालीसवें वर्ष में शारीरिक कष्ट हो जाता है। जातक का उत्कर्ष यानी कि उन्नति जन्मभूमि नहीं में नहीं हो पाती। बहुत कष्ट होते हैं जन्मभूमि से और जन्मभूमि से दूर जाकर के परदेश में ऐसा व्यक्ति तरक्की और विकास करता है, उत्कर्ष होता है। अपने उद्योग से ही घर बार प्राप्त करना होता है ऐसे जातक को। अग्नि राशि का मंगल अगर है तो घर में आग लग जाती है, घर जल जाता है। कर्क, तुला, वृश्चिक, मिथुन में मंगल हो अगर तो अपना घर बनवा कर अंतिम समय में वहीं काटने की इच्छा होती है और ये इच्छा सफल हो जाती है, किंतु मृत्यु अपने घर में नहीं होती। तो ये बात मैंने चतुर्थ स्थान पे मंगल के असर की बताई। कैसा लगता है आपको यह कार्यक्रम एस्ट्रो गुरु पर, जो आपको आपके ज्ञान को बढ़ाने में सहयोग देता है अथवा नहीं? हम आपसे ये सलाह लेना चाहेंगे। यदि आपको समझ में नहीं आती है ये बातें तो हमें ज़रूर लिखें, हम प्रयास करेंगे कि आपको समझाएं। और वैसे ये अनुभव सिद्ध चर्चाएं हैं, प्रायः उन्हीं लोगों को समझ में आएंगी जो इस विषय में थोड़ी सी भी रुचि रखते हैं। तो एस्ट्रो गुरु चैनल पर आज के इस वीडियो में यानी चतुर्थ स्थान के मंगल के फलादेश में इतनी ही वार्ता। पुनः हम किसी और मंगल के किसी और घर में होने का असर क्या होगा, यह कार्यक्रम लेकर के आएंगे, आपको वीडियो मिलेगी और हम आपके विचारों की प्रतीक्षा करेंगे। तो बस लेते हैं विदा आप सभी से। आपका समय शुभ हो। नमस्कार।